नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है आमीतोर आप देख रहे हैं आडियो गुरुजी और आडियो गुरुजी में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है फ्रेंट्स आज की इस वीडियो के अंदर हम अन्बॉक्स करने जा रहे हैं डेनन के एक एवी आर को जिसका की मॉडल नंबर है डेनन एवी आर 550BT ये एक 5.2 चैनल एवी आर है जिसमें हमें ब्लुटूथ का सपोर्ट भी मिल जाता है ताकि आने वाली वीडियो की नॉटिविकेशन भी आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम तो चलिए शुरू करते हैं और फ्रेंट्स सबसे पहले हम कर लेते हैं इसे अन्बॉक्स और देखते हैं इसके अंदर हमें क्या-क्या चीज़े साथ में मिलती हैं तो यहां से पहले हम इसे हटा लेते हैं तो फ्रेंट्स यहां पर देख सकते हैं आपकी इस तरीके से इसे पैक किया गया है सबसे पहले में मिलते हैं दो ट्रिपल इस साइज की बैटरी जो कि हमारे इस रिमोट कंट्रोल के लिए हैं और इसे हम रखते हैं साइट पर पहले और यहां में मिलता है कि यह पैकेट जिसके अंदर FMN AM का एंटीना दिया गया है और साथ में दी गई है इसकी बुकले और स पर आप में कुछ पेपर वक्स और जो भी है वो दिये गई है तो आप मैन्युल वगएरा पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं तो इसे भी मैं साइट पर रख देता हूं यहां पर और यहां में मिलता है ODC, Calibration, Mic और में जो सी आइटम हमारी वह है यह तो चलिए इसे भी बाहर निकाल लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हो यार की इस तरीके का सेट हमें मिलता है यहां काफी अच्छी सी लोग इसकी बनाई गई है उपर लिखा हुआ है यहां पर डॉल्बी ऑडियो डेडी एस एच्टी स्टी माई डॉल्बी विजन ब्लुटूथ और स हमें मिल जाता है इसका पावर ओनाफ का स्विच यहां पर हमें हैड फॉन लगाने के लिए option मिलता है यहां पर हमें हाइड रिजलीशन और करने के लिए USB मिल जाती है उपर की दरफ जो है वो स्क्रीन दी गई है और यहां पर कुछ बटन्स दी गए है नीचे की तरफ के बारे में भी हम आगे बात करेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो अगर आप करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की तो ये डैनन का एक एंट्री लेवल मॉडल है जिसके अंदर हमें दो सबूफर लगाने का ऑप्शन मिल जाता है जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक 5. 5.2 चैनल ये वी आ रहा है तो मतलब इसमें हम दो सब उपर लगा सकते हैं और फ्रेंट्स अगर बात करते हैं इसकी पावर आउट्पुट की तो 70 वाट्स पर चैनल इसमें हमें आउट्पुट मिलती है और 130 वाट्स पीक पावर आप इस पर 6 ohms से लेकर 16 ohms तक के स्पीकर कनेक्ट कर सकते हैं और फ्रेंट्स अगर बात करते हैं इसकी कनेक्टिविटी की तो सबसे पहले बात करेंगे HDMI की HDMI इनपुट में हमें 5 स्लोट मिल जाते हैं जिसमें से 3 स्लोट जो है वो 4K Ultra HD, HDR, HD PC 2.2, Dolby Vision, HGL, BT 2020, 4 Ratio, 4 Ratio, 4, Pure Color, Sub Sampling, 3D Video Passthrow का सपोर्ट मिल जाता है HDMI Out के अंदर हमें मिलता है एक स्लोट जो की ARC, CEC और On Screen Display को सपोर्ट करता है और फ्रेंट्स पैनल पर हमें मिल जाता है एक USB का स्लोट जो की High Resolution Sound को सपोर्ट करता है अगर यहां बात करते हैं फॉर्मेट्स की तो इस पर आप MP3, FLAC, ACC, WMA, and MPEG4 को सपोर्ट करता है तो अगर बात करते हैं फ्रेंट्स इसके वीडियो फॉर्मेट्स की सपोर्ट की तो यहां पर हमें मिलता है Dolby Digital का सपोर्ट, Dolby True HD का सपोर्ट, Dolby Vision का सपोर्ट, 3D का सपोर्ट, and Ultra HD यानि की 4K का सपोर्ट साथ ही साथ हमें मिल जाता है इसके अंदर Bluetooth और FM and AM का भी option और फ्रेंट्स अगर आगे बढ़ते हैं connectivity में तो इसमें हमें दो input मिल जाते हैं optical cable के लिए और दो मिल जाते हैं composite के लिए और एक out, and दो हमें मिल जाते हैं analog inputs जैसा कि अमने देखा कि इसके साथ में calibration mic भी मिलता है तो आप अपने room correction को automatically कर सकते हैं जिससे कि आपको काफी आदा मदद मिलेगी एक अच्छा setup create करने में और फ्रेंट description के अंदर मैं इसका link डाल दूँगा जिससे कि आप इसे purchase भी करना चाहें तो कर सकते हैं और अगर आपने अभी तक मुझे Instagram पर भी follow नहीं किया है तो आप आपर भी follow कर लीजिएगा तो कावी सारी वीडियो ऐसी होती हैं जो कि मैं Instagram पर डालता हूँ वो मैं YouTube पर नहीं डाल सकता हूँ कुछ यूस तरफ्स भी हमारे पास जो आते हैं वो भी मैं Instagram पर post करता हूँ या फिर अपने Facebook पेज पर post करता हूँ तो आप चाहें तो इन दोनों को लाइक कर सकते हैं आपको description के अंदर दोनों का ये link मिल जाएगा तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करेंगे अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर लीजिएगा और bell icon को ज़रूर दबाईएगा ताकि आने वाली वीडियो की notification भी आपको मिलती रहे time to time और वीडियो आपको कैसी लगी है comment box में बताईएगा आपका क्या कहना है इस AVR के बारे में अगर आप इसे use कर रहे हैं तो इसकी performance से आपको क्या लगता है satisfied है नहीं है या जो भी आपके दिल में होगा आप comment करकर जरूर बताईएगा मुझे और वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो like भी जरूर कीजिएगा क्योंकि like करना बिल्कुल free होता है कोई पैसा नहीं लगता उसका तो चलिए अभी मैं आपसे इजाज़त चाहूंगा और जाते आते हमेशा की तरह आपसे सिर्फ एकी बात कहूंगा कि आप स्वस्त रह तो चलिए फिर में लूगा आपसे किसी नई वीडियो के अंदर अभी के लिए जैन दोस्तों